जय हिंद दोस्तों, मैं हूं लक्ष्य सिंह और आप देख रहे हैं lssinghstudypoint। आज हम क्लास 10th का सोशल साइंस का यानी कि सामाजिक विज्ञान का question paper का सोल्यूशन करेंगे। तो आप लोग इसका सोल्यूशन मिला लें और जितने भी objective हैं सबका सही सही उत्तर बताया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, आंग सान सू की का संबंध किस देश से है? इसका सही जवाब होगा म्यांमार, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। दूसरा प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना कब हुआ था? तो 1885 में, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, बोलीविया में जनसंघर्ष का मुख्य कारण क्या था? इसका सही जवाब होगा पानी का कीमत में वृद्धि, यानी कि option A is the right answer. Next question है, निम्न में से किस पात-, पत्र ने रातों रात वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को से बचाने के लिए अपनी भाषा बदल दी? तो इसका सही जवाब होगा अमृत बाजार पत्रिका, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है कि विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण की शुरुआत कहाँ हुई थी? तो चीन में, यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, निम्न में से किस सम्मेलन में जर्मनी की क्षतिपूर्ति राशि को कम कर दिया गया? तो इसका सही जवाब होगा रियो डी जेनेरो सम्मेलन, यानी कि ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, अमेरिका में न्यू डील किसने लागू की? तो इसका सही जवाब होगा फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने, यानी कि ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट, जॉन के ने किस मशीन का आविष्कार किया था? तो फ्लाइंग स्टॉल का आविष्कार किया था, यानी कि ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वन्य जीव बोर्ड का गठन कब किया गया था? तो इसका जवाब होगा उन्नीस सौ बावन, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुर्वेद के जनक कौन है? तो धन्वंतरी, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है, टैक्सोल का उपयोग होता है किसमें? तो कैंसर में, यानी कि ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है? तो सौर ऊर्जा, यानी कि option B is the right answer. Next question क्या है कि भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो हीराकुंड बांध, यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, कहलगांव तापीय विद्युत परियोजना कहाँ पे है? तो भागलपुर में, यानी कि ऑप्शन सी। ठीक है। नेक्स्ट क्या है, भूकंप की सर्वाधिक विनाशकारी तरंग कौन है? तो एल तरंग है, ऑप्शन सी। ऑप्शन सी आपका सही जवाब होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस नदी का को बिहार का शोक कहा जाता है? तो कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, ऑप्शन सी। टका किस देश का मुद्रा है? तो बांग्लादेश, यानी कि ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न है कि बिहार में पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कब स्थापित किया गया था? तो इसका सही जवाब होगा उन्नीस सौ पचहत्तर, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न। अगला प्रश्न क्या है कि केंद्रीय सहकारी बैंक किस स्तर पर काम करता है? तो इसका सही जवाब होगा राष्ट्रीय स्तर पर, यानी कि ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि प्राथमिक कृषि साख समिति कृषकों को किस प्रकार का ऋण प्रदान करती है? तो इसका सही जवाब होगा हमारे हिसाब से कि अल्पकालीन, यानी कि option A is the right answer. Next देख लेते हैं, आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? तो इसका तीसरा क्षेत्र होगा सेवा, यानी कि ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, सरकार द्वारा लगाए गए अनावश्यक नियंत्रण तथा प्रतिबंधों को हटाना क्या कहलाता है? तो इसका सही जवाब होगा उदारीकरण, यानी कि ऑप्शन बी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो जेनेवा में, ऑप्शन सी। वर्तमान में उपभोक्ता संरक्षण हेतु कितने राज्य आयोग काम करते हैं, कर रहे हैं? तो इसका सही जवाब होगा पैंतीस, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को किसने रद्द किया था? तो लॉर्ड रिपन ने, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही उत्तर होगा। अगला क्या है कि रूस में अल्पमत वाला दल क्या कहलाया? तो इसका सही जवाब होगा बोल्शेविक, यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्या है, बाओदाई की सरकार कहाँ थी? तो दक्षिणी वियतनाम, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर कि उत्तरी और दक्षिणी वियतनाम का एकीकरण कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में, यानी कि ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्या है कि निम्न में से किसके योगदान से इटली का एकीकरण पूर्ण हुआ? तो इसका सही जवाब होगा Mazzini, Count Cavour, Victor Emmanuel. इसका जवाब होगा इनमें से सभी, यानी कि ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हीगेल किस देश का दार्शनिक था? तो इसका सही जवाब होगा फ्रांस, यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? तो नेपोलियन बोनापार्ट, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की घोषणा किस संस्था ने की थी? संयुक्त राष्ट्र संगठन संघ, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो महामारी जो है वो प्राकृतिक आपदा नहीं है। वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में बिहार ने किस प्राकृतिक आपदा का सामना किया? तो इसका सही जवाब होगा भूकंप, यानी कि ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कच्छ प्रदेश किस भूकंपीय पेटी से संबंधित है? इसका सही जवाब होगा जोन टू, यानी कि option A is the right answer. Next है महा अगला प्रश्न है, महासागर तल में कंपन को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो सुनामी कहते हैं, यानी कि ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलबे के नीचे दबे हुए लोगों का पता लगाने के लिए किस यंत्र की मदद ली जाती है? तो इसका सही जवाब होगा इंफ्रारेड कैमरा, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत का संविधान सभा का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनचास में, यानी कि ऑप्शन डी आपका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है एनक्रूमा कहाँ के राष्ट्रपति चुने गए थे? तो ऑप्शन सी यानी कि घाना, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्या है कि राजनीतिक दलों की मान्यता और उसका चिन्ह प्रदान किया जाता है निर्वाचन आयोग द्वारा, यानी कि option C is the right answer. Next क्या है कि हुगली औद्योगिक प्रवेश प्रदेश का केंद्र है कहाँ है? तो कोलकाता हावड़ा, यानी कि ऑप्शन डी आपका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देखते हैं बयालीस नंबर, भारत का सबसे छोटा रेलवे जोन कौन है? तो उत्तर पूर्वी सीमांत रेलवे, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही जवाब होगा। फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो पश्चिमी बंगाल में, पश्चिम बंगाल, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है कि भारत का पहला सीमेंट संयंत्र कहाँ स्थापित हुआ था? तो चेन्नई में, यानी कि ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत का बर्मिंघम किस शहर को कहा जाता है? तो जमशेदपुर, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्न में से कौन जीवाश्म ईंधन है? तो कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, यानी कि इनमें से सभी, यानी कि ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्या है कि बाघ परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी, यानी कि option B is the right answer. ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं क्या है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो असम में है, यानी कि option D. Next question, Vallabh Bhai Patel को सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन के द्वारा दी गई थी? ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा बारदोली, यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्या है कि निम्न में से किन्हें सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है? तो खान अब्दुल गफ्फार खां, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस को किस नाम से जाना जाता है? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड योजना, यानी कि ऑप्शन ए। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अंकोर वाट मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो इसका सही जवाब होगा सूर्यवर्मा द्वितीय, ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न क्या है? यह है कि बोल्शेविक दल का कार्यक्रम अप्रैल थीसिस किसने लिखा था? लेनिन ने लिखा था, ऑप्शन सी। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? तो एक मई को मनाया जाता है, ठीक है, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन क्या है कि समाजवादियों की बाइबिल किसे कहा जाता है? तो दास कैपिटल को कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, छप्पन नंबर, रक्त और लोह की नीति का अवलंबन किसने किया था? रक्त और लौह का नीति का अवलंबन किसने किया था? तो बिस्मार्क ने किया था, यानी कि ऑप्शन सी होगा आपका सही जवाब। निम्न में से कौन क्षेत्रीय पार्टी है? तो इसका सही जवाब होगा बहुजन समाज पार्टी, यानी कि option B is the right answer. Next question, अगला प्रश्न है, बंगला किस राजनीतिक दल का चुनाव चिन्ह होता है? तो लोक जनशक्ति पार्टी का। ऑप्शन सी आपका सही जवाब होगा। नर्मदा घाटी परियोजना किन राज्यों से संबंधित है? तो इसका सही जवाब होगा गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, यानी कि ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन भारतीय किसान यूनियन के प्रमुख नेता थे? तो इसका सही जवाब होगा महेंद्र सिंह टिकैत, यानी कि option C is the right answer. Next question क्या है कि जिला परिषद का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो पाँच वर्ष का होता है, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पंचायती राज प्रणाली की शुरुआत कहाँ हुई थी? तो राजस्थान में हुई थी, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि ग्राम पंचायत का प्रधान कौन होता है? तो ग्राम पंचायत का जो प्रधान होते हैं वो होते हैं मुखिया जी हमारे। अगला प्रश्न है, राज्यपाल की नियुक्त कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं, यानी कि ऑप्शन ए आपका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है, सहकारिता प्रदान प्रांतीय सरकारों का हस्तांतरण योग विश्व कब बनी? कब बनी? तो उन्नीस सौ उन्नीस में बनी थी, यानी कि option B is the right answer. Manganese उत्पादन का अग्रणी राज्य, यानी कि सबसे ज़्यादा मैंगनीज उत्पादन राज्य कौन सा होता है? तो उड़ीसा, यानी कि ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखते हैं क्वेश्चन, तो निम्न में से कौन लौह अयस्क का एक प्रकार है? तो इसका सही जवाब होगा हेमाटाइट, यानी कि option B. Option B is the right answer. Bhakra Nangal परियोजना किस नदी पर बनी है? तो सतलज पे बनी है, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न क्या है कि निम्न में से कौन भारत का पहला स्वदेशी प्रयास से बना परमाणु विद्युत केंद्र है? तो इसका सही जवाब होगा तारापुर परमाणु विद्युत केंद्र, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्या है कि हिमाचल प्रदेश के मणिकरण में किस प्रकार का ऊर्जा संयंत्र है? तो इसका सही जवाब होगा भूतापीय ऊर्जा संयंत्र, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला प्रश्न है कि प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है? तो पेट्रोलियम के साथ पाया जाता है, option B is the right answer. Next क्या है, ब्रिटेन के सहयोग से कहाँ लौह इस्पात उद्योग बनाया गया? तो सेलम में बनाया गया था, ऑप्शन सी। बिहार के विकास के बिना भारत का विकास संभव नहीं है, यह कथन किसने कहा था? तो अब्दुल कलाम जी ने कहा था, एपीजे अब्दुल कलाम, यानी कि ऑप्शन बी।
अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। अगला प्रश्न है कि भारत में योजना आयोग गठन कब हुआ था? तो इसका सही जवाब होगा पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास, यानी कि option A is the right answer. ठीक है, ए बन जाओ अच्छे से। हाँ, अगला प्रश्न क्या है कि कृषि का विकास करना किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था? तो इसका सही जवाब होगा पहली, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्या है कि मानव विकास रिपोर्ट, मानव विकास रिपोर्ट का प्रकाशन निम्न में से किसके द्वारा किया गया जाता है? UNDP, option C is the right answer. Next question देखते हैं कि भारत का पहला मानव विकास रिपोर्ट किस प्रधानमंत्री द्वारा जारी किया गया था? तो इसका सही जवाब होगा अटल बिहारी वाजपेयी जी ने, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही उत्तर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि गरीबी का कुचक्र धारणा किसने दी थी? तो इसका सही जवाब होगा रैगनर नकर्स, थोड़ा सा कट गया इसका, यानी कि ऑप्शन डी होगा। ठीक है, ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा। कौन है? रैगनर नकर्स थे। अगला प्रश्न क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य कौन है? तो इसका सही जवाब होगा गोवा, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट एंड लास्ट, वर्ष भर में किसी देश में अर्जित आय को कुल मात्रा को क्या कहा जाता है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? औसत आय, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही उत्तर होगा। तो objective क्वेश्चन सब कंप्लीट हो गया। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, और अपने मित्रगण को के पास भी शेयर कर दें। धन्यवाद।